dekho maine dekha h ek sapna.
साल 1981 में पिक्चर आई love story. पिक्चर से सुपरस्टार राजेंद्र कुमार के बेटे kumar gaurav अपना अभिनय करियर शुरू करने जा रहे थे। एक ऐसी पिक्चर जो बहुत बड़ी हिट साबित हुई
सरकारे कर लाख जतन में हारी।
और राजेंद्र कुमार के साहबजादे kumar gaurav रातों रात पूरे देश के चहेते बन गए, हर लड़की की ख्वाहिश बन गए।
चला जाएगा तो मैं क्या करूंगा।
भारत का हर फिल्म मेकर अब उनके पीछे पीछे घूमने लगा था।
अमीरों की शान गरीबों के नाम।
एक इंटरव्यू में खुद kumar gaurav ने बताया था कि वो love story का पब्लिक रिएक्शन देखने के लिए दिल्ली के एक थिएटर में गए। सब कुछ बढ़िया चल रहा था। खचाखच भरे सिनेमा हॉल में लोग फिल्म मजे से देख रहे थे, पर जब वो बाहर आए तो किसी ने उन्हें जोरदार धक्का मारा। बाहर देखा तो उनके पीछे हजारों की भीड़ थी। कोई उनका हाथ खींच रहा था, कोई कपड़े छू रहा था। महिलाएं उन्हें एक बार छू लेना चाहती थी। love story ने kumar gaurav को बहुत बड़ा स्टारडम दिया था।
फूल फूल पे बनी तेरी तस्वीर।
देश के सबसे बड़े सुपरस्टार में गिने जाने वाले सलमान खान ने कहा था कि उन्होंने kumar gaurav से बड़ा सुपरस्टारडम किसी का नहीं देखा। दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं रातों रात शोहरत पाने के बाद अचानक गायब होने वाले kumar gaurav अब कहां हैं, चलिए जानते हैं। शुरू करते हैं फिल्मी किस्से आदेश सिंह राठौर के साथ।
जिंदगी कुछ भी सही।
11 जुलाई 1960 के दिन नवाबों के शहर लखनऊ में जन्मे kumar gaurav को एक्टिंग की घुट्टी बचपन से ही मिली थी। दरअसल उनके पिता कोई और नहीं बल्कि अपने जमाने में jubali kumar के नाम से मशहूर राजेंद्र कुमार थे। पापा के नक्शे कदम पर चलते हुए kumar gaurav ने भी बचपन से ही एक्टर बनने का ख्वाब देखा था। सिनेमा के दुनिया में उनका आगाज बेहद शानदार था, लेकिन आगे का सफर उतना बेहतर नहीं रहा। बता दें कि kumar gaurav का बचपन का नाम मनोज था, जो बाद में बदल दिया गया। उन्होंने साल 1981 में रिलीज हुई फिल्म love story से बॉलीवुड डेब्यू किया था और रातों रात स्टार बन गए। इस फिल्म से kumar gaurav को ओवरनाइट फेम मिला था। उन्होंने पहली ही फिल्म से कई बड़े हीरो की छुट्टी कर दी थी। वहीं राजेश खन्ना के बाद वो दूसरे ऐसे अभिनेता बताए जाते थे जो पहली ही फिल्म से हर तरफ छा गए थे। यही वजह रही कि love story के बाद kumar gaurav के पास फिल्मों की लाइन लग गई। कहा जाता है कि पहली ही फिल्म में मिली सफलता के बाद kumar gaurav में गुरूर आ गया था।
उस दौरान उन्होंने मंदाकिनी के साथ काम करने से इनकार कर दिया था, क्योंकि वो स्ट्रगल कर रही थी। अभिनेत्रियों के साथ किस्मत नहीं आजमाना चाहते थे। इसका नतीजा ये रहा कि उन्होंने कई ऐसी फिल्मों को छोड़ दिया जो बाद में सुपरहिट साबित हुई। वहीं जिन फिल्मों पर उन्होंने दाव लगाया वो सफल नहीं हो पाई। आलम यह रहा कि kumar gaurav का करियर बुरी तरह धड़ाम हो चुका था। ऐसे में बार बार फ्लॉप फिल्म देने के बाद भी kumar gaurav को चार बार लॉन्च किया गया था।
मोहब्बत करती हूँ।
बता दें कि kumar gaurav का sanjay datt से बेहद खास रिश्ता है। दरअसल उन्होंने sanjay datt की बहन नम्रता से शादी की, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि नम्रता से पहले उनकी सगाई raj kapoor की बेटी से हुई थी। दरअसल kumar gaurav के पिता राजेंद्र और raj kapoor गहरे और अच्छे दोस्त थे और वो इस दोस्ती को रिश्तेदारी में बदल देना चाहते थे। जब sanjay datt केस में फंस चुके थे, अस्सी के दशक में केस की वजह से sanjay datt का करियर खतरे में पड़ गया था और तब sanjay datt का करियर बचाने के लिए kumar gaurav आगे आए थे। kumar gaurav ने sanjay datt के लिए एक फिल्म बनाई थी जो चल पड़ी पैच। इस फिल्म का टाइटल था naam, जो साल 1986 में रिलीज हुई थी, जिसे kumar gaurav ने प्रोड्यूस किया था। इस फिल्म ने ही sanjay datt के डूबते करियर को बचाने का काम किया। हालांकि इस फिल्म का आइडिया kumar gaurav का नहीं था, फिल्म का आइडिया महेश भट्ट का था और यह फिल्म sanjay datt के लिए वरदान साबित हुई। फिल्म में sanjay datt के काम को खूब पसंद किया गया। इसके अलावा फिल्म naam बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई। इस फिल्म की कमाई ने अस्सी के दशक में धमाल मचा दिया था। हालांकि इस फिल्म में kumar gaurav भी नजर आए थे, लेकिन फिल्म की सफलता का सारा श्रेय sanjay datt को मिला।
हुस्न है, क्या उम्र है।
अब बात करते हैं raj kapoor की बेटी और kumar gaurav की। राजेंद्र कुमार और raj kapoor ने kumar gaurav और रीमा कपूर की सगाई करने का फैसला कर लिया था। वहीं कुमार और रीमा भी एक दूसरे को काफी पसंद करते थे, इसलिए दोनों ने सगाई कर ली। लेकिन दोनों का रिश्ता ज्यादा वक्त तक टिक नहीं पाया और यह सगाई टूट गई। कहा जाता है कि कुमार और रीमा की सगाई टूटने की वजह love story में उनके साथ काम करने वाली एक्ट्रेस विजयता पंडित है। खबरों के अनुसार kumar gaurav की नजदीकियां इस फिल्म में काफी बढ़ गई थी, इसलिए रीमा के साथ उनकी सगाई टूट गई। बता दें कि एक्टिंग से दूर होने के बाद अपना खुद का कंस्ट्रक्शन बिजनेस kumar gaurav ने शुरू कर दिया था। वहीं आज kumar gaurav नम्रता दत्त के साथ हैप्पी लाइफ बिता रहे हैं। दोनों की दो बेटियां सांची और सिया हैं। kumar gaurav की बेटी की अगर बात करें तो kumar gaurav की बेटी सिया कुमार ने साल 2019 में अपने लॉन्ग टर्म बॉयफ्रेंड आदित्य के साथ एक निजी समारोह में शादी रचाई थी।
sanjay datt अपनी पूरी फैमिली के साथ सिया की शादी अटेंड करने पहुंचे थे। उस दौरान सिया की शादी की तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी, जिस पर फैंस ने जमकर प्यार लौटाया था। वो तस्वीरों के सामने आने के बाद सिया की खूबसूरती के कायल हो गए थे फैंस। एक सोशल मीडिया यूजर ने सिया की खूबसूरती को देखते हुए लिखा है, इसे कहते हैं ब्यूटी। बहुत लोगों को पता नहीं है कि सिया के पापा kumar gaurav अभिनेता राजेंद्र कुमार के बेटे हैं।
क्या गजब करते हो जी।
दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ आप आगे किस अभिनेता के बारे में जानना चाहते हैं वो भी ज़रूर बताइए। हम ऐसे ही फिल्म किस्से लेकर आते रहेंगे। और अब यहाँ तक अगर आपने हमारे वीडियो को देख ही लिया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। और ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर comment करें और अपना कीमती वक्त देने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया।
ये लड़की जरा सी दीवानी लगती।